Hello all, welcome back to our channel Commerce Concept Building Hub. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब एकदम अच्छे होंगे, एकदम बढ़िया होंगे, आप सबकी पढ़ाई भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, आजकल मैं आपको पढ़ा रही हूँ प्राइसिंग के मेथड्स। तो आजकल हमारा थर्ड टाइप ऑफ प्राइसिंग चल रहा है, जो कि है कंपटीशन बेस्ड प्राइसिंग। कल को ही मैंने आपको वो टॉपिक स्टार्ट करवाया है, ठीक है। तो कंपटीशन बेस्ड प्राइसिंग के अंदर भी दो टाइप्स के मेथड आते हैं। एक पहले वाला टाइप वो मैं आपको कल को करवा चुकी हूँ। आज हम यहाँ पे दूसरा टाइप पढ़ेंगे अंडर कंपटीशन बेस्ड प्राइसिंग के अंदर, ठीक है, जो कि है Sealed Bid Pricing method, ठीक है। तो सुनिए, जो Sealed Bid Pricing method होता है ये भी कंपटीशन, जो कंपटीशन बेस्ड मेथड है प्राइसिंग का, ये उसका दूसरा टाइप होता है, ठीक है। बेसिकली दो ही टाइप्स हम यहाँ पे पढ़ते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें जो फर्म होती है, जो कंपनी होती है, ये लोग एस्टिमेशन लगाते हैं कि कॉम्पिटिटर्स किस हिसाब से अपना प्राइस सेट करेगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ हम अंदाज़ा लगाते हैं और उसी हिसाब से हम काम करते हैं। तो आपकी कंपनी, आपकी फर्म है, आपने थोड़ा अंदाज़ा लगाया कि आपका जो कॉम्पिटिटर है वो किस तरह से अपना प्राइस सेट करने वाला है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये होगी। और जो दूसरी चीज़ होती है वो ये होती है कि अगर आप चाहते हो कि आपका प्रोडक्ट बाज़ार में बिके, ठीक है, आप कॉम्पिटिटर, कॉम्पिटिटर से भी आगे निकल जाओ, तो आपको यहाँ पे एक ट्रिक फॉलो करनी होती है। वो ये होती है कि आपको जो अपना प्रोडक्ट का प्राइस है वो कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट के प्राइस से कम रखना होता है, ठीक है। लेकिन आपको इतना भी नहीं कम रखना कि जो आपका जो खर्चा आया है उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए वो भी ना निकले, ठीक है। आपको कम रखना है कॉम्पिटिटर से, लेकिन आपको ये देखना है कि मुझे, मैं इतना कम रखूँगा कि जितने में मेरा खर्चा या मेरी जो, जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट आई है, जो भी मेरी बहुत, मतलब बहुत तरीके के खर्चे होते हैं वो सारे निकलने चाहिए, ऐसा आपको प्राइस सेट करना है, ठीक है। इसमें बेसिकली यही दो बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। आपको इतना भी कम प्राइस नहीं कर देना कि आपका खर्चा भी ना निकले। इसको हम, इसका एक और नाम होता है टेंडर, टेंडर प्राइस। हम Sealed Bid, Sealed Bid Pricing को यहाँ पे टेंडर प्राइसिंग भी बोलते हैं। इसका दूसरा नाम ये भी होता है टेंडर प्राइसिंग, ठीक है। तो कंपटीशन बेस्ड प्राइसिंग मेथड में जो Sealed Bid प्राइस होता है, यहाँ पे हम कॉम्पिटिटर्स, हम यहाँ पे एस्टिमेट करते हैं। एस्टिमेट कॉम्पिटिटर्स मैं लिख रही हूँ, एस्टिमेट कॉम्पिटिटर्स प्राइस, ठीक है ना। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ हो गई कि हम प्राइस को लो सेट करते हैं, लो प्राइस सेट, ठीक है ना, लो प्राइस सेट, लेकिन हमारी कॉस्ट निकलनी चाहिए।
फिर देखिए आज हमारे जो मेथड्स जो मैं आपको कराई थी वो कंप्लीट हो गए। ये छोटा सा ही टॉपिक था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन एक मेन चीज़ जो मैं आपको बताऊंगी वो ये है, सारे मेथड्स कवर हो चुके हैं हमारे, ठीक है। और जिस जिसने क्लासेस नहीं देखी है, प्राइसिंग के मेथड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जाके देखिए। मेरी जो क्लासेस है पूरी एक सीरीज में चल रही है, मैं आपको चैप्टर टू चैप्टर करवा रही हूँ, चैप्टर का हर टॉपिक मैं आपको यहाँ पे करवा रही हूँ, ठीक है। ध्यान से सुनिए। The pricing method can also be based on various pricing policies. इनके अलावा भी बहुत सारी, अ, प्राइ-, अ, प्राइसिंग की पॉलिसीज होती हैं, उनके बेसिस पे भी यहाँ पे हम प्राइसिंग मेथड डिसाइड करते हैं। A number of methods for price determination are discussed above. जितने भी, अ, बुक में मेंशन थे वो मैंने आपको सारे करवा दिए हैं, ठीक है ना। बहुत सारी मेथड्स मैंने आपको पढ़ा दिए हैं, but there but have their own advantage and disadvantage. तो देखो हर मेथड की कुछ एडवांटेज है, कुछ डिसएडवांटेज है, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। Thus, no method of price determination can be regarded as the best method. तो हम किसी भी मेथड को ये नहीं बोल सकते कि ये पूरा, ये, ये वाला जो मेथड है बेस्ट मेथड है और हर फर्म को ये यूज करना चाहिए, नहीं। जब मैंने आपको प्राइसिंग स्टार्ट करवाया था उधर भी मैंने आपको बोला था फर्म अपने हिसाब से प्राइस सेट करती है, अपने हिसाब से मेथड वो यूज़ करती है। ऐसा नहीं है कि हर फर्म को, हर कंपनी को यही वाला मेथड यूज़ करना है, नहीं। अगर वो ये, ये ऐसा करेंगे तो फर्म बहुत बड़ी गलती करेगा। जब भी आप प्राइस डिसाइड करते हो आपको बहुत सारी चीज़ों को कंसिडर करके प्राइस डिसाइड करना होता है। जो सा भी आप मेथड यूज़ कर रहे हो उस मेथड के आपको एडवांटेजेस, उसके डिसएडवांटेजेस, उसके यूजफुलनेस, उसका एप्लीकेशन सब कुछ समझना पड़ता है और उसी हिसाब से आपको यूज करना पड़ता है उस मेथड को। Therefore, by selecting the pricing method, one should see that it ensure fair price for consumers. आप चाहे कोई सा भी मेथड क्यों ना सेलेक्ट कर रहे हो, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि आपके फर्म के लिए, आपके प्रोडक्ट के लिए कौन सा मेथड सूटेबल है और वही मेथड आपके फर्म के लिए सूटेबल रहेगा जो कस्टमर को एक फेयर प्राइस भी देगा, ठीक है, और आपको एक ऑप्टिमम रिटर्न भी देगा, ठीक है। प्राइस ऐसा ही होना चाहिए कि आपका भी फायदा हो, सामने वाले का भी फायदा हो और मिडल मैन का भी फायदा हो, होना ही चाहिए, ठीक है ना। तो देखो अब फर्म में, में select the suitable pricing methods by considering the nature of product. ये सारी, ये वाली चीज़ मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ। जब भी आप अपना प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करते हैं तो आपको आप, आपका प्रोडक्ट का नेचर कैसा है, आप कौन से प्रोडक्ट में डील कर रहे हो, आप स्टेशनरी आइटम बना रहे हो, क्लोथ्स में डील कर रहे हो, शूज़ में डील कर रहे हो, ठीक है। मार्केट कंडीशंस कैसी चल रही है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन कैसा चल रहा है, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की आप कौन से स्टेज पे हो ये भी बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से आपको कंसिडर करना चाहिए जब आप यहाँ पे प्राइसिंग करते हैं। आपका प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको कंसिडर करनी चाहिए जब आप प्राइसिंग करना शुरू करते हैं अपनी प्रोडक्ट की। तो हम ये नहीं बोल सकते कि आपको यही वाला मेथड यूज़ करना चाहिए, आपकी फर्म के लिए यही सूटेबल है। हर फर्म का अलग-अलग एक क्राइटेरिया होता है, उसी हिसाब से आपको मेथड यूज़ करना है, उसी हिसाब से आपको अपने प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करना है, ठीक है। तो ये आज बहुत छोटी सी क्लास है, तो कल को संडे, कल को हमारी क्लास ऑफ रहेगी। मंडे से मैं आपको कराऊंगी न्यू न्यू प्राइसिंग पॉलिसीज़, जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी skimming pricing policy, penetration pricing policy and pricing under various stages of product life cycle, ठीक है। मीन्स कि जो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल होती है, जो जितनी उनके स्टेजेस होते हैं उसमें हम प्राइस कैसे सेलेक्ट करते हैं या हमें कौन से स्टेज में कौन सा प्राइस सेलेक्ट करना चाहिए, कौन सी पॉलिसी यूज़ करनी चाहिए, वो मैं आपको पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो ये थी आज की एक छोटी सी क्लास। I hope आपको आज की क्लास पसंद आई हो। अगर कोई भी डाउट या कंफ्यूजन होता है तो आप आराम से मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फाइनली हमारा जो प्राइसिंग मेथड्स वाला जो टॉपिक चल रहा था काफ़ी दिनों से, वो आज यहाँ पे फाइनली कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम मिलेंगे परसों की क्लास में, यानी कि मंडे को। तो पढ़िए और कुछ अगर समझ में नहीं आता तो मुझसे आप आराम से पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बाय।